दोस्तो आजकल पित की थेली या गॉल ब्लेडर के स्टोन का दर्थ काफी आम हो गया है और इसी वज़े से पित की थेली का ओपरेशन कराना भी एक बहुत आम बात हो गई है पर क्या आप जानते ही कि पित की थेली या गॉल ब्लेडर में पत्री होती क्यों है इस तरह की पत्री के लक्षण क्या होते हैं और क्यों आजकल सब में ये पत्री होने लगी है इसके लिए सबसे बेस्ट आउपरेशन कौन सा है नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर दिवान शुग अपतार आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों पित की थेली या गॉल बेडर छोटा सा थेली नुमा अंग है जो लिवर के नीचे मिलता है यह अंग बाइल जूस को स्टोर करने का काम करता है जो कि हमारे बोजन को और खास कर फैट्स को पचाने में मदब करता है जब यह बाइल जूस कॉलेस्टरॉल से सुपर सैचुरेट होने लगते है या इनमें बिली रूबिन नामक पिग्मेंट जादा बनने लगता है या इनकी मुटालिटी कम हो जाती है तब इसमें पत्री बनने लगती है और इसके लक्षन दिखाई देने लगते है जैसे कि पेट के दाई थरब उपरी हिस्से में पेट में दर्द होना फैटी खाना खाने के बाद इस पेट दर्द का बढ़ जाना उल्टी होना पेट फूलना जी गबराना इन लक्षनों के आने पर जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपने देखा होगा कि अक् आपको आज यहां बिल्कुल क्लियर कर देता हूं कि इस परेशानी का इलाज सिर्फ और सिर्फ ऑप्रेशन है दवाओं से इसका इलाज संबब नहीं है पर आपको घबराने की ज़ुरत नहीं है क्योंकि जो ऑप्रेशन के ओप्शन अवेलेबल हैं वे बहुत ही सेफ हैं सक एक्स़स फूल हैं जिनकी रिकावरी रेट भी 100% है इस और प्रेशन में पहला है लेपरोसकोपिक कॉलिस स्टेक्टॉमी और यह बैस्ट ऑप्शन है लेपरोसकोपिक कॉलिस स्टेक्टॉमी यानि दूर्बीन द्वारा किया जाने वाला पित की ठाली का ऑपरेशन जिसे में लोग lap koly भी कह देते हैं इस operation की खास बात ये है कि बहुत ही छोटे चीरे से ये operation किया जाता है इसलिए इसे minimal access surgery या keyhole surgery भी कहा जाता है इस operation में छोटे चीरे लगते हैं इसलिए operation के बाद में दर्ब भी कम होता है और इस वज़े से मरीज की recovery भी fast होती है यानि मरीज बहुत जल्दी अपनी सामने दिनचर्या में लोट पाता है और अपने काम पर भी जल्दी लोट जाता है काम से छुटी कम लेनी पड़ती है इसलिए इस तकनीक को best माना गया है इस operation के लिए पहले आपके कुछ blood test कराये जाते है और anesthetic ड्वारा pre anesthetic check up कराये जाता है और ये देखा जाता है कि आप surgery के लिए fit है या नहीं आपको operation वाले दिन खाली पेट आना होता है यानि आपको कम से कम 6 गंटे तक खाली पेट यानि बिना कुछ खाये पे hospital बुलाया जाता है ये operation जनरल anesthesia यानि पूरी बियोशी में किया जाता है बियोश करने के बाद सरजन आपके पेट पर आदे इंच के 3-4 छोटे-छोटे चीरे लगाते हैं जिससे दूर भी surgery में इस्तमाल होने वाले उपकरण और camera पेट में डाले जाते हैं इन में से एक चीरा नाभी के पास लगाया जाता है फिर सबसे पहले पेट में carbon dioxide या CO2 gas पेट में भरी जाती है जिससे पेट फूलता है और दूर भी नी उपकरणों को काम करने के लिए एक जगे मिल जाती है इसके बाद ये सबी उपकरण और camera पेट के अंदर डाल कर operation शुरू किया जाता है सर्जन का एक assistant camera operate करता है और ये camera पेट के अंदर का द्रश्य बाहर लगे टीवी या monitor पर सर्जन को दिखाता है ये द्रश्य देखते हुए सर्जन दूरबीन वाले उपकरणों से पिट की थहली को लिवर से काट कर अलग करते हैं और ये पेट पर लगे इनी छोटे चीरों से बाहर निकाल देते हैं operation के बाद एक बार अच्छी तरह camera से पेट में surgical field को चेक करके सारे उपकरणों को बाहर निकाल लिया जाता है उपकरण निकालने के बाद पेट में डाली गई CO2 गैस को भी बाहर निकाल लिया जाता है तो दोस्तो उमीद है गॉल बेडर के stone के इलाज पर दी गई है मेरी जानकारी आपके लिए लाप्रद होगी और अगर आप ऐसी परिशानी से परिशान है और operation कराना चाहते है तो आप उपर दिये गए नमबरों पर संपर कर सकते हैं दोस्तो इसके अलावा अगर आप किसी अन्य बिमारी से पीडित है और हमारे expert doctor से contact करना चाहते है उसके लिए भी आप इसी नमबर पर संपर करें और health और medicals related, useful, authentic, reliable information के लिए के पर हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब करें स्वस्त रहें, सुरक्षित रहें, धन्यवाद